नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar निकाय चुनाव 2022 के पहले चरण का मतदान 18 December को। Bihar में स्टार्टअप के लिए महिलाओं को मिलेगा पांच फीसदी अधिक लाभ। BSEB ने ग्यारहवीं में प्रवेश पंजीयन की तिथि को आगे बढ़ाया। Bihar में छठे चरण के शिक्षक नियोजन के बाद मिलेगा ऐच्छिक तबादला। शुभमन गिल ने पहले टेस्ट शतक को बताया खास, लेकिन इस वजह से हैं थोड़े मायूस। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar निकाय चुनाव 2022 के पहले चरण का मतदान 18 December को। Bihar नगर निकाय चुनाव के पहले चरण का प्रचार प्रसार 15 December की शाम 5 बजे से ही थम गया है। वहीं अब 18 December को इस चुनाव के प्रथम चरण के लिए मतदान किया जाएगा। बता दें कि मतदान करने का समय सुबह 7 बजे से शाम 5 बजे तक निर्धारित किया गया है। वहीं प्रचार प्रसार थम जाने के बाद अब अगर कोई प्रत्याशी प्रचार प्रसार करता नजर आता है या आचार संहिता का उल्लंघन करते नजर आता है तो उन पर आवश्यक कार्रवाई की जाएगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि Bihar में दो चरणों में 224 शहरी निकायों के चुनाव होने हैं, जिनमें 17 नगर निगम, 70 नगर परिषद और एक नगर पंचायत हैं। थानेदारों पर हनक जमाने के लिए खुद को DGP का बेटा बताता है यह शख्स। एसएसपी डॉक्टर मानवजीत सिंह ढिल्लो के द्वारा सभी थानों को पत्र संख्या 8831 जारी किया गया है, जिसमें थानों को अलर्ट करते हुए कहा गया है कि बीटा का नवनीत कुमार पांडे प्रतिष्ठान और सरकारी कार्यालयों में जाकर अपने आप को वरीय पदाधिकारियों का खास बता अपना काम निकलवाता है। इसके साथ ही यह थानेदारों पर हनक जमाने, ट्रांसफर पोस्टिंग का झांसा देने और खुद को पूर्व DGP का बेटा व एसएसपी का खास बता किसी भी तरह का काम चुटकी में करवाने वाला एक जालसाज का पता चला है। यह अपराधी पालीगंज में निजी सुरक्षा एजेंसी भी चलाता है। इसकी गतिविधि संदिग्ध है और कभी भी इसके द्वारा कोई भी अवैध कार्य करने के लिए प्रेरित किया जाए तो तुरंत कार्रवाई करे। बता दें कि इन सभी चीजों के साथ जारी पत्र में अपराधी की तस्वीर भी लगाई गई है। उनतीसवीं Bihar ball badminton state champion बनी Vaishali. बीते दिन शुक्रवार को Bihar राज्य के Vaishali जिले के कुशवाहा आश्रम में उनतीसवीं Bihar ball badminton state champion का आयोजन किया गया, जिसके फाइनल मुकाबले में Vaishali की महिला टीम के द्वारा छपरा की महिला टीम को हार का सामना करना पड़ा और Vaishali महिला टीम इसी जीत के साथ उनतीसवीं Bihar ball badminton state champion की चैंपियन बनी और ट्रॉफी अपने नाम किया। बता दें कि यह बॉल बैडमिंटन स्टेट चैंपियन का कार्यक्रम तीन दिवसीय था, जिसमें पूरे Bihar की टीम भाग लेने Vaishali पहुंची थी। इस मौके पर मुख्य अतिथि के रूप में Bihar सरकार के मंत्री इजराइल मंसूरी मौजूद रहे, जिन्होंने विजेता और उप विजेता को ट्रॉफी देकर सम्मानित किया। BSEB ने ग्यारहवीं में प्रवेश पंजीयन की तिथि को आगे बढ़ाया। Bihar विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा ग्यारहवीं में प्रवेश पंजीयन की तिथि को बढ़ा दिया गया है। बता दें कि OFSS से सत्र 2022 से 24 में एडमिशन लेने वाले स्टूडेंट्स अब 30 December तक H T T P dot senior secondary dot Bihar board online dot com पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। वहीं इससे पहले आवेदन करने की अंतिम तारीख पंद्रह December तक निर्धारित की गई थी, जिसे बढ़ाकर तीस December तक कर दी गई है। बताते चले कि पंजीयन के लिए नियमित कोटि के स्टूडेंट्स को चार सौ पचासी रुपए और स्वतंत्र कोटि के स्टूडेंट्स को आठ सौ पचासी रुपए का शुल्क देना होगा।
Bihar में छठे चरण के शिक्षक नियोजन के बाद मिलेगा ऐच्छिक तबादला। विधान परिषद में शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर के द्वारा यह घोषणा की गई है कि Bihar में छठे चरण के शिक्षक नियोजन के बाद ही अंतर जिला या नियोजन अंतर इकाइयों में ऐच्छिक तबादला किया जाएगा। इसके साथ ही उन्होंने यह साफ कर दिया है कि नियोजन इकाइयों के अंदर ऐच्छिक स्थानांतरण करने में नियोजन इकाई ही सक्षम प्राधिकार है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि ऐच्छिक तबादले का मामला करीब तीन लाख से अधिक नियोजित शिक्षकों से जुड़ा है। इसके साथ ही प्रोफेसर चंद्रशेखर के द्वारा विधान पार्षदों से अनुरोध किया गया है कि विद्यालयों में क्लासरूम और बाउंड्री बनवाने के लिए हाल ही में जो 250 करोड़ रुपए निविदा के रूप में दिए गए हैं, उससे स्कूलों में बाउंड्री का निर्माण करवा लिया जाए। बाउंड्री नहीं होने से असामाजिक तत्व बच्चों की पढ़ाई में बाधा डालते हैं। यह शख्स आईएसआई को दे रहा था डिफेंस की खुफिया जानकारी। कटरा थानेदार ललित कुमार के नेतृत्व में छापेमारी कर Bihar के मुजफ्फरपुर जिले से एक ऐसे शख्स की गिरफ्तारी की गई है जो आईएसआई की महिला हैंडलर के प्यार में फंसकर डिफेंस से जुड़ी सारी खुफिया जानकारी जैसे कारखानों में बनने वाले टैंक, गन व अन्य रक्षा उपकरणों से संबंधित चीजें सोशल मीडिया के द्वारा आईएसआई को भेजा करता था और बदले में अपने बैंक अकाउंट में पैसे भी लिया करता था। बता दें कि गिरफ्तार किए गए इस अपराधी का नाम रवि चौरसिया है, जो कि मुजफ्फरपुर जिले के कटरा रजिस्ट्री कार्यालय में लिपिक के रूप में कार्यरत है। बता दें कि आरोपी मुंगेर जिला के नया गांव जमालपुर का है। Bihar में स्टार्टअप के लिए महिलाओं को मिलेगा पांच फीसदी अधिक लाभ। Bihar में स्टार्टअप को बढ़ावा देने के लिए सरकार की ओर से कई कोशिशें की जा रही है। बता दें कि इसके लिए आवेदन करने की तारीख इकतीस December तक निर्धारित की गई है। हालांकि इस स्टार्टअप में आवेदन करने के लिए परंपरागत उद्योग से अलग नए आइडिया होने जरूरी है। वहीं इस योजना के अंतर्गत महिलाओं को पांच फीसदी अधिक लाभ सरकार की ओर से मुहैया कराया जाएगा, यानी कि महिला उद्यमियों के स्टार्टअप की सीड फंड के रूप में पचास हजार रुपए ज्यादा दिए जाएंगे। बता दें कि इस नीति के तहत सीड फंड के रूप में बिना ब्याज के दस साल के लिए दस लाख रुपए देने का प्रावधान किया जाता है। Bihar के छपरा में नहीं थम रहा मौत का सिलसिला। Bihar के छपरा जिले में जहरीली शराब से होने वाली मौतों की संख्या में लगातार बढ़ोतरी होते जा रही है। तो वहीं कई लोग ऐसे हैं जिन्होंने अपनी आंखों की रोशनी को खो दिया है, तो वहीं कई लोग वैसे भी हैं जो इलाज के लिए अब तक अस्पताल में भर्ती है। वहीं अब छपरा के अलावा Bihar के सिवान और बेगूसराय जिला से भी मौत की खबरें सामने आ रही है। जानकारी के लिए बता दें कि अब तक छपरा में जहरीली शराब से मरने वालों की संख्या सत्तर से अधिक हो गई है। हालांकि अब तक प्रशासनिक आंकड़ों के अनुसार केवल चौंतीस मौतों को बताया जा रहा है। वहीं अगर बात करें गैर प्रशासनिक संस्थानों की, तो उनके अनुसार दिए गए आंकड़े में पचहत्तर से अधिक लोगों की मौतों को बताया गया है। पटना एम्स पूर्वी भारत का सबसे बड़ा केंद्र बनेगा। बीते दिन शुक्रवार को पटना एम्स के छठी एकेडमिक काउंसिल की बैठक आयोजित की गई, जिसमें भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर संजय जायसवाल भी शामिल रहे। वहीं डॉक्टर संजय जायसवाल ने अपने फेसबुक पोस्ट पर कहा कि आने वाले एक वर्ष में पटना एम्स पूरी भारत का सबसे बड़ा केंद्र बनेगा। उन्होंने कहा कि जब दो में मैंने पुदुचेरी एम्स को छोड़कर पटना एम्स का चयन किया था, तो उस समय ही मैंने सोच लिया था कि पटना एम्स को स्वास्थ्य के क्षेत्र में एक बड़ा केंद्र बनाऊंगा, लेकिन इस काम को करने में मुझे पूरे सात वर्ष का समय लग गया। आज हम 24 ऑपरेशन थिएटर चालू करने में सफल हो गए हैं और बस ट्रांसप्लांट छोड़ बाकी सभी कार्य कर रहे हैं। खरमास शुरू होते ही आभूषणों के रेट में कमी। खरमास की शुरुआत हो गई है, ऐसे में अब सोने और चांदी के आभूषणों के दामों में कुछ खास कमी देखने को नहीं मिल रही है। वहीं से लेकर आम दुकानदारों का कहना है कि आने वाले कुछ दिनों में आभूषणों में और भी कमी देखने को मिल सकती है। बता दें कि राजधानी पटना में 24 कैरेट सोने की कीमत चौवन हजार चार सौ प्रति 10 ग्राम है, तो वहीं 22 कैरेट सोने की कीमत उनचालीस हजार सात सौ पचास रुपए प्रति 10 ग्राम है। वहीं अगर चांदी की कीमत की बात की जाए तो पटना में चांदी की कीमत चौसठ हजार छह सौ रुपए प्रति किलो है। RJD विधायक सुधाकर सिंह ने अपनी सरकार को घेरा। नीतीश तेजस्वी सरकार में रामगढ़ से RJD के विधायक सुधाकर सिंह ने एक बार फिर अपने सरकार को घेरा है। बता दें कि इस बार उन्होंने सरकार की शराब नीति पर सवाल उठाए हैं और मांग की है कि सिटिंग जजों की बहुसदस्यीय कमेटी शराब मामलों में बनाई जाए। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि Bihar में शराबबंदी लागू है, लेकिन अगर शराबबंदी जमीन पर होती तो इतनी मौतें शराब पीने से नहीं होती। Bihar में आखिर शराब आ कहां से रहा है? इसके साथ ही जितने लोगों की शराब से मौतें हुई हैं उनके आंकड़े भी सटीक नहीं बताए जा रहे हैं। अगर सरकार स्वीकार कर लेती है कि Bihar में शराबबंदी 100% विफल है तो इसके सारे रास्ते निकल जाएंगे। शराब त्रासदी को लेकर भाजपा के निशाने पर Nitish kumar. बीते दिन शुक्रवार को सारण के बाद सिवान और बेगूसराय जिला में शराब से हुई त्रासदी को लेकर भाजपा विधानमंडल दल के नेता विजय सिन्हा और विधान परिषद में प्रतिपक्ष के नेता सम्राट चौधरी के नेतृत्व में सदन का बहिष्कार कर राजभवन मार्च निकाला गया और राज्यपाल फागू चौहान से मुलाकात की गई। इस दौरान सम्राट चौधरी के द्वारा कहा गया कि राज्य में प्रशासनिक विफलता के कारण शराबबंदी होने के बावजूद भी शराब की धड़ल्ले से बिक्री हो रही है। सरकारी तंत्र माफिया से पैसे लेती है और उन्हें खुला छोड़ देती है। यही वजह है कि तीनों जिलों में इतने लोगों की मौत हो गई है और Nitish kumar शर्मनाक बयान दे रहे हैं कि जो पिएगा वो मरेगा। इसके साथ उन्होंने पीड़ित परिवार लोगों के लिए Nitish kumar से मुआवजे की मांग की है। केंद्रीय मंत्री अमित शाह की बैठक में नहीं जाएंगे Nitish kumar. केंद्रीय मंत्री अमित शाह की अध्यक्षता में आयोजित पूर्वी क्षेत्रीय परिषद की बैठक में Bihar के मुख्यमंत्री Nitish kumar शामिल नहीं होंगे, बल्कि Bihar की ओर से इस बैठक का नेतृत्व उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव और वित्त मंत्री विजय कुमार चौधरी के द्वारा किया जाएगा। बता दें कि कोलकाता में ईस्टर्न जोनल सिक्योरिटी काउंसिल की बैठक 17 December यानी कि आज ही आयोजित की जाएगी। वहीं इस बैठक में ओडिशा, झारखंड और सिक्किम के मुख्यमंत्री भी शामिल हो रहे हैं। वहीं इस बैठक को लेकर तेजस्वी यादव का कहना है कि इस बैठक में Bihar से जुड़े हित की जो भी बातें होंगी उसे केंद्रीय गृह मंत्री के समक्ष रखा जाएगा और साथ ही Bihar का जो बकाया है उसे भी अमित शाह के सामने रखा जाएगा। शुभमन गिल ने पहले टेस्ट शतक को बताया खास, लेकिन इस वजह से हैं थोड़े मायूस। बीते दिन शुक्रवार को बांग्लादेश के खिलाफ शुरुआती टेस्ट में खेलते हुए भारत के युवा सलामी बल्लेबाज शुभमन गिल के द्वारा पहला टेस्ट शतक जड़ा गया। बता दें कि गिल ने एक गेंद में कुल 110 रन की पारी खेलकर अपना पहला टेस्ट शतक पूरा किया। वहीं खेल के खत्म होने के बाद गिल ने सोनी लिव से बात करते हुए कहा कि मुझे खुद लगा कि पहला टेस्ट शतक आने में लंबा समय लगा है। यह शतक मेरे मेरे परिवार और मेरे दोस्तों के लिए काफी मायने रखता है, जिन्होंने मेरा समर्थन किया है। किसी भी खिलाड़ी के लिए यह विशेष क्षण है। पहला टेस्ट शतक तक पहुंचना मेरे लिए खास है। जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी शनिवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए, जिसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो दो रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य दो रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ एक रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव छह चार रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात दो रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव दो छह रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव नौ सात रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है राज सुभाष, सदुल्लाह पलवी, मृत्युंजय कुमार, रविशंकर राम, योगेश चौहान, पवन सिंह, मोहम्मद सकीर हुसैन, मोहम्मद नौशद राजा, रविशंकर, अनवर करीम खान, सचिन कुमार, उमेश ऋषिदेव, सुशील कुमार, अमर आजाद, संदीप सागर। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार Bihar में स्टार्टअप के लिए महिलाओं को पांच फीसदी अधिक लाभ देने से महिलाओं को क्या फायदा मिलेगा? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।